नमस्ते स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करेंगे हमारा क्लास नाइन्थ का चैप्टर थ्री coordinate geometry. तो पहले क्लासेस में हमने पढ़ रखा है कि किस तरह हम किसी भी पॉइंट को नंबर लाइन पर लोकेट कर सकते हैं। पर अगर मैं आपसे कहूँ कि मुझे इस स्क्वायर या फिर जो रेक्टेंगल है इसमें से इस पॉइंट का एग्जैक्ट लोकेशन मुझे बताइए, तो ये आपके लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट होगा। यही काम आता है हमारा coordinate geometry. तो coordinate geometry के अकॉर्डिंग अगर मैं इस जो साइड है इससे इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस मेजर करूँ, सपोज़ ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है हमारा फोर सेंटीमीटर, अब मैं इस साइड से भी इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस मेजर करूँगी, so suppose it is two centimetre. तो अगर मैं आपसे कहूँ कि ये ए बी साइड से टू सेंटीमीटर की दूरी पे है और ए सी साइड से फोर सेंटीमीटर की दूरी से है, तो आप अच्छे से समझ पाएंगे कि इसका एग्जैक्ट पोजीशन क्या है। तो इसीलिए हमारा coordinate geometry समझना और सीखना बहुत ही ज़रूरी है। तो coordinate geometry में बेसिकली हम दो एक्सेस के बारे में बात करते हैं, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। यह है हमारा वाई एक्सिस, यहाँ हम नोट करते हैं एक्स डैश, ये वाई, ये वाई डैश। तो ये दोनों बेसिकली नंबर लाइंस ही हैं अगर देखा जाए तो। यह है हमारा positive direction of X axis, यह है हमारा negative direction of X axis. जैसे हमारा नंबर लाइन में भी पॉजिटिव डायरेक्शन और नेगेटिव डायरेक्शन होता था, और ये है हमारा positive direction of Y axis और ये है हमारा negative direction of Y axis. अब नंबर लाइन में भी हमारा एक ओरिजिन होता था जिससे हम रेफरेंस लेते थे कि कौन सा साइड पॉजिटिव है कौन सा साइड नेगेटिव है। तो यहाँ पर जो पॉइंट जहाँ दोनों एक्सेस, एक्सेस जो हैं इंटरसेक्ट कर रहे हैं उसे हम कहते हैं ओरिजिन। तो अब हम सीखेंगे कि कैसे हम किसी भी पॉइंट को नंबर लाइन पर लोकेट कर सकते हैं। यह है हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट। क्वाड्रेंट बेसिकली क्या है, जो फोर पार्ट्स में ये दोनों एक्सिस इंटरसेक्ट करके इस प्लेन को डिवाइड कर रहे हैं, तो उस उन पार्ट्स को हम कहते हैं क्वाड्रेंट, क्योंकि ये चार भाग बन रहे हैं इसीलिए हम कहेंगे इसे फर्स्ट क्वाड्रेंट, इसे हम कहेंगे सेकंड क्वाड्रेंट, इसे हम कहेंगे थर्ड और ये फोर्थ। हम इसकी नंबरिंग यानी कि first second third fourth anti clockwise करते हैं, यानी क्लॉक किस डायरेक्शन में चलता है ऐसे चलता है, लेकिन हम जब इनको नंबराइज करेंगे तब वो होगा एंटी क्लॉकवाइज यानी उल्टी डायरेक्शन में। तो अब हम सीखते हैं कैसे हम किसी भी पॉइंट को नंबर लाइन पर लोकेट कर सकते, सॉरी एक्सिस पे या फिर एक प्लेन पे हम लोकेट कर सकते हैं। तो ये है हमारा ग्राफ पेपर, यहाँ हमने बना लिया है Y axis, this is our X axis तो अभी ये जो हमारे यहाँ ग्राफ पेपर में दिया हुआ है ये हमारा वन सेंटीमीटर। सो हम लिख देते हैं along X axis one centimetre is equal to one unit, one unit. ये है हमारा two units, three four five six seven, one two three four five. ये है हमारा नेगेटिव डायरेक्शन, तो यहाँ पर हर एक नंबर के आगे लग जाएगा negative sign, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, और ये हो जाएगा minus one, minus two, minus three, minus four और माइनस फाइव। सपोज मैं आपको ये पॉइंट दूँ और मुझे ये बताइए कि ये एक्स वाई एक्स एक्सिस से कितने कितने डिस्टेंस में है और वाई एक्सिस से कितने डिस्टेंस में है। तो जो हमारा एक्स एक्सिस से जो हम डिस्टेंस मेजर करते हैं वो होता है हमारा वाई कोऑर्डिनेट, यानी ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये है हमारा वाई कोऑर्डिनेट, यानी कि ये जब हम ऐसे ऊपर जाएंगे ये वन यूनिट, टू यूनिट, ये थ्री यूनिट, तो इसका मतलब क्या है, हम एक्स एक्सिस से दूर जा रहे हैं। तो ये पॉइंट एक्स एक्सिस से कितने दूरी पे है, थ्री यूनिट्स। और जब हम वाई एक्सिस से इस पॉइंट के डिस्टेंस को मेजर करेंगे तो हम वहाँ पर यूज़ करेंगे एक्स कोऑर्डिनेट का। अब देखिए ये इस वाई एक्सिस से कितनी दूरी पे है, वन, टू और थ्री। अब इसके कोऑर्डिनेट्स यानी इसके एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट, यानी कि एक्स एक्सिस से कितनी दूरी पे है और वाई एक्सिस से कितनी दूरी पे है, ये हम किस तरह लिखते हैं, जनरल फॉर्म होता है एक्स कॉमा वाई। ऐसे किसी भी पॉइंट को हम डिनोट करते हैं। से let us say this point is P. तो यहाँ हमारा एक्स कोऑर्डिनेट यानी वाई जो हमारे एक्सिस से उसकी डिस्टेंस कितनी है, वन टू थ्री, तो हमारा एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ हो जाएगा थ्री कॉमा वाई कोऑर्डिनेट यानी एक्स एक्सिस से वो कितने डिस्टेंस पे है, एक दो तीन यानी थ्री। तो इस पॉइंट के हमारे कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे थ्री कॉमा थ्री। अब जो हमारा यहाँ एक्स कोऑर्डिनेट है इसे हम कहते हैं बाय the name abscissa. मैं यहाँ लिख देती हूँ एक्स कोऑर्डिनेट को हम कहते हैं एब्सिसा और वाई कोऑर्डिनेट को हम कहते हैं ऑर्डिनेट।
तो अगर मैं आपको यहाँ पूछूँ कि पॉइंट पी का एब्सिसा क्या है तो हमारा आंसर होगा थ्री। और अगर मैं आपसे पूछूँ कि यहाँ हमारे ऑर्डिनेट क्या है तो वो हो जाएगा three. I think it is clear. तो ये जो प्लेन हमारा जो है, जिसको हम दो चार क्वाड्रेंट्स में डिवाइड कर रहे हैं, इस पूरे प्लेन को हम कहते हैं कार्टेशियन प्लेन। कार्टेशियन प्लेन। अब अगर मैं आपको पूछूं कि ये अगर मैं इस पॉइंट को क्यों ले लूं, जो ये एक पॉइंट है इसको अगर मैं क्यों ले लूं, तो हमें ये दिख रहा है कि ये जो पॉइंट है ये एक्स एक्सिस में लाई कर रहा है। तो कोई भी अगर पॉइंट एक्स एक्सिस में लाई कर रहा है, इसका मतलब क्या है, एक्स एक्सिस से उसका डिस्टेंस ज़ीरो है, यानी हमारा वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो एक्स कोऑर्डिनेट क्या है हमारा टू और वाई कोऑर्डिनेट हो जाएगा हमारा zero. So any point on the on the x axis is in the form x comma zero, जहाँ एक्स क्या है हमारा एक्स कोऑर्डिनेट। अगर मैं आपसे यहाँ पूछूं कि मुझे इस पॉइंट की के कोऑर्डिनेट्स बताइए, सपोज इट इज़ आर. अब हमें क्या दिख रहा है कि ये पॉइंट वाई एक्सिस में लाई कर रहा है, यानी एक्स एक्सिस, यानी कि वाई एक्सिस से इसकी डिस्टेंस ज़ीरो है, यानी एक्स कोऑर्डिनेट क्या है यहाँ ज़ीरो है। तो इसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे ज़ीरो कॉमा वाई कोऑर्डिनेट क्या है हमारा फोर। तो कोई भी पॉइंट अगर वाई एक्सिस में लाई कर रहा है तो it will be in the form zero comma y. अब हमारे एक्स, हमारे ओरिजिन का कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएगा, ओरिजिन का ना ही एक्स एक्सिस से कोई डिस्टेंस है, ना ही वाई एक्सिस से कोई डिस्टेंस है। So it will be zero comma zero. हमारे ओरिजिन का कोऑर्डिनेट्स हो जाएगा ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। अब हम क्या देखते हैं, ये जो हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये सेकंड क्वाड्रेंट है, ये थर्ड क्वाड्रेंट है और ये फोर्थ क्वाड्रेंट है। अब फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या देखते हैं हम, दोनों ही कोऑर्डिनेट्स यानी एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट दोनों ही क्या है, पॉजिटिव है। तो ये बात नोट करने वाली है कि हमारे फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोनों ही कोऑर्डिनेट्स पॉजिटिव होते हैं, यानी यहाँ होते हैं पॉजिटिव और पॉजिटिव। अगर हम सेकंड क्वाड्रेंट में देखें तो यहाँ हमारे y की वैल्यू पॉजिटिव है लेकिन x के वैल्यू नेगेटिव है। Suppose let us take this point, this point. अब यहाँ क्या है हमारा x कोऑर्डिनेट क्या है माइनस टू और y कोऑर्डिनेट है थ्री। तो यहाँ क्या है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, यानी x कोऑर्डिनेट नेगेटिव है और y कोऑर्डिनेट पॉजिटिव है। तो हमारे सेकंड क्वाड्रेंट में हमेशा हमारी x कोऑर्डिनेट की वैल्यू होगी नेगेटिव और y कोऑर्डिनेट की वैल्यू होगी पॉजिटिव।
अब अगर हम थर्ड क्वाड्रेंट की तरफ देख बढ़ें तो यहाँ क्या देखते हैं हम, दोनों ही कोऑर्डिनेट्स नेगेटिव होंगी। Suppose let us take this point, यहाँ हमारे एक्स कोऑर्डिनेट की वैल्यू है माइनस थ्री और वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू है माइनस फोर। तो यहाँ भी हम क्या देख रहे हैं कि दोनों ही कोऑर्डिनेट्स नेगेटिव है, तो थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों ही कोऑर्डिनेट्स नेगेटिव होंगे। अगर हम यहाँ देखें फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो यहाँ क्या है, हमारे एक्स कोऑर्डिनेट की वैल्यू तो पॉजिटिव है लेकिन हमारे वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू नेगेटिव है। तो हमारे फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या हो जाएगी, कोई भी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, पॉजिटिव और नेगेटिव। अब आप इन दोनों क्वाड्रेंट्स में कभी कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पहले एक्स कोऑर्डिनेट नेगेटिव है और वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव है, लेकिन फोर्थ क्वाड्रेंट में वाई कोऑर्डिनेट नेगेटिव है और एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव है। तो हमारे फर्स्ट क्वाड्रेंट में हो जाएगी प्लस प्लस, यानी दोनों ही पॉजिटिव। सेकेंड क्वाड्रेंट में negative comma positive, third quadrant में नेगेटिव कॉमा नेगेटिव और फोर्थ क्वाड्रेंट में पॉजिटिव कॉमा नेगेटिव। तो यहीं हम हमारा ये चैप्टर ख़त्म करते हैं। अगर आपको इसके एक्सरसाइजेस की वीडियो चाहिए या फिर आपको इसे और डिटेल में जानने की कोई इच्छा है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शंस में ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल था आपके लिए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और subscribe to my channel. Thank you.